हमारा आज का सब्जेक्ट कैटल एक्रेट जिसको आम तोर पे बगुला के नाम से जाना जाता है और इसका साइंटिफिक नेम भूबलकस आइबिस है और यह एलडाइडी फैमिसे तालुक रखता है यह कोजमोपॉलिटन बड है कोजमोपॉलिटन उस चीज को कहा जाता है जो के ज्यादा तर दुनिया के हिस्से में पाई जाए आपको पाकिस्तान और इंडिया में आप पे लीटल एगरेट केटल एगरेट इंटरमेडिय एग अगर इनकी हैबिटेट की बात करें तो यह बगले आपको इस तरहां के खेतों में नजर आएंगे नदी नालों के किनारे माल मुवीश्यों के जो फार्म होते हैं वहां पे शिकार की तलाश में टिक टिकी लगा के बैठे हुए आपको यह नजर आएंगे जब किसान अपन इनकी लंबाई होती है और 400 ग्राम के करीम इनका वजन हो सकता है अगर मेल और फीमेल के फरक की बात करें तो देखने में दोनों सेम नजर आते हैं लेकिन मेल का साइज फीमेल के साइज की निस्बत थोड़ा सा बड़ा होता है दूसरा फरक यह के जब इनका बीडिंग के खतम होने के बाद भी कुछ सर्सा तक रहते है जब यह का कलर जा सांगा ने के रौए और और फόरन हालत में आ जाता है तो मुऌन सुन की न भारिडिंग सीजन अग Зाटा हो जाता है जो के आज़स्ट तक रहता थैह ऐपीक सीजन ब्रीडिंग का प्रेइक सीजन के अंडे देती है जिसमें से 24-28 दिनों के बाद बच्चे निकलाते हैं और वो बच्चे 35-40 दिनों के बाद अपना घंसलाच होने के लिए बिलकुल तयार होते हैं जब तक बच्चे अडल्ट नहीं हो जाते तो बच्चों की टांगे और चूंच का कलर जो है वो ब्लैक रहत को खाते हुए आपको नजर आएंगे इनसानों के साथ अगर इनके रिलेशन के बात करें तो काफी हट तक बहतर है अच्छा है इनसानों के लिए ये बाद उकात परिशानी का सबब बन जाते हैं क्योंकि जब ये वहां पे ज्यादा तदाद में होते हैं तो ये खटमल आत करते हैं अगर इनके लाइफ टाइम लाइफस्पैन की बात करें बहुत कमाल का होता है बीसे तेई साल तक ये जिन्दा रह सकते हैं और अगर इनके प्रेडेटर की बात करें नके खुद्रती शिकारियों की बात करें तो फौक्स जैकल और ब्रीडिंग सीजन को दरां किस्ट कुंसर्न है इनकी तदाद को कोई खत्रा नहीं है तो यह थी केटल एगरत गुबलकर्स आइबस और बगुला के बारे में शोर सी ओथेंटिक इंफरमेशन इस वीडियो में हमने इनको पकरने की कोशिच नहीं की क्योंकि इनका वेडिंग सीजन स्टार्ट होने वाला ह तो इस वाज़ा से हम इनको डिस्टाब करना नहीं चाहते थे लेकिन कम से का मिनको उडा सकते हैं तो 3, 2, 1